Good morning. आप अपने स्टोरी बुक्स देख सकते हो। So today you can understand ma'am is going to tell you a story. Yes, the name of the story is Mercury and the Woodcutter. Who is Mercury? He is the god of the river. River के जो गॉड होते हैं उस उनका नाम है Mercury. And woodcutter, woodcutter वो होते हैं जो वुड कट करके अपना लाइफ लिविंग या फूड अर्न करते हैं। मतलब वुड कटर क्या करते हैं, उसके उनके पास एक एक्स होता है, an axe. Yes, an axe they are having. They to every day they take their axe and go to forest and every day they cut tree. Tree cut करने से जो वुड उनको मिलता है वो वुड वो कारपेंटर को बेचते हैं, फिर बाहर मार्केट में बेचते हैं, क्योंकि विलेज में हम जैसे गैस सिलेंडर से खाना बनाते हैं ऐसा नहीं है। हमारे पास गैस है ना, मम्मा ऑन करते खाना और खाना बनाना शुरू, ऐसा चूल्हा नहीं होता है। वहाँ पे वुड से चूल्हा जलाना पड़ता है। तो वो लोग भी वुड कटर से वुड खरीदते हैं और ऐसे वुड कटर अपना लाइफ लीड करते हैं। सो वुड कटर के लिए उसकी एक्स इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। और ये जो वुड कटर है, he is very poor. Once a poor woodcutter was cutting a tree on the bank of a river. Poor woodcutter मतलब उसके पास ज़्यादा कुछ नहीं है, उसके पास एक ही एक्स है जिसके थ्रू वुड कट करता है और फिर अपना लाइफ लीड करता है। एक दिन वो एक नदी के किनारे, बैंक ऑफ अ रिवर मतलब नदी के किनारे, आप पिक्चर में भी देख सकते हो ना, वो जो ट्री को कट कर रहा है it is beside a river, एकदम नदी के किनारे वो वुड कट कर रहा था, ट्री को कट कर रहे थे। अभी कभी-कभी हम काम करते हैं तो हमारे हाथ से, जैसे आप लिख रहे हो तो आपके पेंसिल स्लिप हो जाता है, इजंट it? कभी आप खाना खा रहे हो स्पून स्लिप होता है, मम्मा कुछ काम कर रही है, मम्मा के हाथ से यूटेंसिल्स भी गिर स्लिप होके गिरते हैं, isn't it? So woodcutter के साथ भी ऐसा हुआ। While he was cutting, his axe slipped and fell into the river. पानी के अंदर जाके गिर गया, सिर्फ स्लिप नहीं हुआ, वो एक्स देखो पानी के अंदर जा रहा है। वुड कटर का फेस देखो, ओ my God, what I will do now, hi how I will cut wood, how I will lead life, मुझे खाना कहाँ से मिलेगा। देखो वुड कटर कितना टेंशन में आ गया। बट जो Mercury the god of the river थे, he was very kind. He immediately appeared from the river and offered to help him. उन्होंने पूछा, what happened woodcutter, why are you crying, क्या हुआ, क्यों टेंशन इतना रो रहे हो?
तो Woodcutter ने उसको बताया कि मेरा ना एक्स ऐसे पानी में गिर गया, my axe slipped and it fell into the river. Then Mercury said okay, I will help you to find it out, wait. तो Mercury then dive into the river and brought out a golden axe. Mercury क्या पानी के अंदर गए और एक गोल्डन एक्स लेके आया। यस, सोने से बना हुआ axe. But the woodcutter said it is not mine dear Mercury. उन्होंने बोला मर्करी गॉड ये तो मेरा नहीं है। सही में वुडकटर का एक्स सोने का था? No, it was not made out of gold. Then Mercury again dive into the water and bought a silver axe. अभी एक चांदी का एक्स लेके आए। Woodcutter बहुत अच्छे थे, उन्होंने बोला no no Mercury, it is not mine इधर, मेरा तो एकदम सिंपल वाला वुड एक्स है, मैं बहुत पुअर हूँ, मेरे पास चांदी सोना गोल्ड या सिल्वर का एक्स नहीं है। और वो दुखी हो गया कि मर्करी को भी उसका एक्स नहीं मिल रहा है। Then Mercury what did you know, he again dive, और वो फिर से पानी के अंदर गया और ओरिजिनल जो वुड कटर का एक्स था ब्रॉट आउट that one. और वुड कटर वाज ओवरजॉयड, अरे ये तो मेरा ही है, एंड is very happy, दो दो मुझे दो, thank you thank you Mercury god, thank you thank you. देखो वुड कटर का कितना ऑनेस्ट है वो, उसको सोने चांदी का एक्स मिल रहा था और अगर उसको सोने चांदी का एक्स मिल जाता तो उसका वो पुअर नहीं रहता, उसके पास बहुत मनी होता, उसको उतना टेंशन नहीं होता, पर उसको अपना ही चीज़ चाहिए था, उसको दूसरे का चीज़ नहीं चाहिए था। इसलिए what he said every time, no no it is not mine. जब उसका खुद का वुडकटर एक्स लेकर आए Mercury, he said yes it is mine and he is very happy. शायद उसका जो एक्स है बच्चों वो उतना एक्सपेंसिव नहीं है, वो उतना सुंदर नहीं है, पर वो उसका है। He is happy, he is very honest कि ये मेरा चीज़ है, मैं दूसरों का चीज़ क्यों लूँ। Mercury was very happy with the woodcutter's honesty. तो खुश होके वुडकटर को that gold and silver वाला भी गिफ्ट किया। उन्होंने बोला I was testing कि तुम कितने ऑनेस्ट हो, तुम सच्ची में एक ऑनेस्ट इंसान हो जो अपनी चीज़ लेना चाहते हो दूसरे का नहीं। सो मैं खुश होके I Mercury the god of the river is gifting you a golden axe and a silver axe along with your old axe. उसका पुराना एक्स भी दिया, उसको गोल्डन एक्स भी दिया और सिल्वर एक्स भी दिया। तो वुडकटर के लिए कितनी अच्छी बात है, वुडकटर ऑनेस्ट थे इसीलिए मिला। पता है फिर क्या हुआ, Woodcutter went to his house and told the story to his friend. उसके फ्रेंड को पता पता है पता है आज मेरे साथ ऐसा हुआ और मुझे ये मिला।
और उसके फ्रेंड ने सोचा, अरे वाह, सो गुड आइडिया, मैं भी जाती हूँ। फ्रेंड बिकम ग्रीडी। ग्रीडी मतलब पता है, लालची। उसने सोचा अच्छा है, बिना काम किए अगर ऐसे गोल्ड और रिवर एक्स मुझे मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है। He went to the river bank and dropped his axe into the water. See, उसने खुद ब खुद फेंका, स्लिप होके पानी में नहीं गिरा। Woodcutter जो पहले वाला था उसका तो एक्सीडेंटली गिरा था ना, उसने जानबूझ के नहीं गिराया था। पर इसका फ्रेंड इतना ग्रीडी है, वही dropped his axe into the river. Mercury god came, appeared and पूछा what happened? उसने बोला मेरा एक्स गिर गया। Mercury will dive into and brought a golden axe. और उसने मर्करी ने पूछा ये है तुम्हारा axe? And what the greedy fellow did, you know? हाँ ये तो मेरा है, yes yes yes, it is mine. और Mercury was very angry. Mercury said you are such a greedy fellow, ये आपका नहीं है, आप फिर क्यों बोल रहे हो ये आपका है? फिर मर्करी को इतना गुस्सा आया, he was so angry. उसने बोला तुम्हारा जो ओरिजिनल एक्स है वो भी मैं नहीं दूंगी अभी तुमको। And Mercury disappeared and the man was left without any axe. सोचो उसके पास एक्स था क्योंकि उसको भी तो वो चाहिए था, वो Woodcutter का फ्रेंड भी Woodcutter ही था, इसलिए तो उसके पास एक्स था, उसको भी तो अपनी लाइफ लीड करने के लिए चाहिए। फिर सोचो ऐसे अपना चीज़ नहीं है फिर भी आप बोलोगे ये मेरा है तो कोई भी आपको हेल्प नहीं करेंगे। मर्करी को तो पता था पहले Woodcutter के पास जो एक्स था वो कौन सा था, वो Woodcutter को टेस्ट कर रहा था, इसलिए पहले गोल्डन लाया फिर सिल्वर लाया। फिर जब उसने देखा Woodcutter is very honest, तभी जाके उन्होंने उसको गिफ्ट दिया। That gift is earned by the woodcutter for his honesty. Honesty के लिए उसने वो गिफ्ट अर्न किया है, पर इसके फ्रेंड ने क्या किया, ग्रीडीनेस दिखाया। So what is the moral of the story? Can you see children? Here it is written, honesty is the best policy. Always honest रहो। कभी-कभी कोई चीज़ देख के हमें ग्रीडीनेस आते भी है, so we should not be greedy. Honesty, इसीलिए अगर आपसे कोई गलती भी होती है so we should say truth, lie नहीं बोलना है। देखो ये अगर Woodcutter की ये फ्रेंड भी ट्रूथ बोलते शायद उसको भी Mercury, golden and silver axe gift करते, isn't it? So honesty is the best policy. What is the moral of the story? Repeat after me. Honesty is the Best policy. Now children, I will show you something. Well, if you turn next page, you will see this. Mercury wants to give all access to the honest woodcutter. Help Mercury to reach the woodcutter. आपको इसका पाथ फाइंड करना है, कैसे? पेंसिल से, ठीक है। पहले आप स्टोरी सुनो, फिर Mercury को हेल्प करो Woodcutter तक पहुंचने के लिए। Okay children, so till then bye, enjoy.